Hello friends, myself drsalmannasir और आज हम लोग जानेंगे कि नमक के कम इस्तेमाल से हमारे शरीर में कितने सारे फायदे हो सकते हैं। इस तरह के हेल्पफुल कंटेंट हम लोग यहाँ से प्रोवाइड करते रहते हैं, इसलिए क्लिप को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि नमक वैसे तो हमारे बॉडी के लिए ज़रूरी भी है, यानी कि नमक का इस्तेमाल, नमक जिसको हम लोग मेडिकल टर्म के अंदर सोडियम क्लोराइड कहते हैं, और उसका यानी हमारे बॉडी फ्लूइड्स के अंदर बहुत अहम रोल होता है। लेकिन जब ये इसका कॉन्सेंट्रेशन सही होगा तभी वाटर के रिटेंशन हो पाएगा अच्छे से। इसीलिए दोस्तों डब्ल्यू एच ओ खुद कहता है, डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन के मुताबिक salt intake less than five gram per day के कम इस्तेमाल से बहुत सारे फायदे हैं। दोस्तों आप लोगों ने डॉक्टर को ये कहते हुए सुना होगा कि नमक का इस्तेमाल कम कीजिए। वो जब किसी हाइपरटेंशन या फिर बीपी जिसका बढ़ जाता है उनसे जब डॉक्टर कहते हैं, आपने सुना होगा। लेकिन दोस्तों ये सिर्फ उनके लिए नहीं है बल्कि आम लोगों के भी लिए है कि अगर वो अपने सेहत की, खासकर कार्डियोवैस्कुलर यानी कि दिल के बीमारियों से बचना चाहते हैं, बीपी की बीमारी से बचना चाहते हैं और इसके अलावा किडनी की बीमारियों से बचना चाहते हैं, तो हम लोग को चाहिए कि हम नमक का इस्तेमाल कम करें। क्योंकि दोस्तों नमक के इस्तेमाल करने से, नमक के ज़्यादा इस्तेमाल करने से जो नुकसान हमारे बॉडी पे होता है उसके ऊपर मैंने क्लिप, क्लिप ऑलरेडी बनाया हूँ। अगर आप उसके ताल्लुक से विस्तार से जाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डालता हूँ, आप जरूर देखिए उसको। तो अब मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कि नमक का इस्तेमाल कम करने से वो तीन से चार कौन से फायदे हैं। जो फायदे मिलते हैं उसमें मैं आपको बता दूं, सबसे पहला हाई ब्लड प्रेशर को मेंटेन रखने के अंदर सॉल्ट का या नमक का बहुत बहुत ही अहम रोल होता है। यानी कि कम इस्तेमाल अगर हम करेंगे तो ब्लड प्रेशर मेंटेन रहने में बहुत ही हेल्प होगी। इसके साथ ही दोस्तों इसका जो किडनी प्रॉब्लम जिसको होती है उससे भी हम बच सकते हैं। तो किडनी की बीमारियों के अंदर भी नमक के कम इस्तेमाल करने से जो है तो दोस्तों फायदा हो सकता है। इस्तेमाल करने से किडनी की प्रॉब्लम से भी हम बच सकते हैं, किडनी की बहुत सारी प्रॉब्लम से हम बच सकते हैं। साथ ही दोस्तों नमक के कम इस्तेमाल करने से कार्डियोवैस्कुलर यानी कि हार्ट की जो बीमारियां होती है, इसके अलावा कोरोनरी आर्टरी डिजीज यानी हार्ट की जो रगें होती है या लंग्स की जो रगें होती है, वो बीमारियों से हम लोग बच सकते हैं। साथ ही दोस्तों नमक के कम इस्तेमाल से वेट के रिड्यूस करने, वेट के कम करने के अंदर भी बहुत हेल्प होती है। दोस्तों वेट लॉस करने के लिए फ्लूइड वेट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसको समझना। इसीलिए इसको इसमें नमक के इस्तेमाल कम इस्तेमाल करने से वेट लॉस तरह से दोस्तों नमक के कम इस्तेमाल करने से वेट लॉस में भी काफ़ी हेल्प होती है। अब एक सवाल जो लोगों के जहन में आता है दोस्तों, क्या नमक का इस्तेमाल नमक का इस्तेमाल दोस्तों सिर्फ खाने के अंदर नहीं बल्कि बहुत सारी चीज़ें हम लोग जो खाते रहते हैं, जैसे वेफर से, चिप्स से, ऐसे बहुत सारी तले गले चीज़ें, फास्ट फूड से, जंक फूड से, इसके अंदर बहुत कसीर तादाद में सॉल्ट्स मौजूद होता है, नमक बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए दोस्तों इसको हम एहतियात करें, नमक का इस्तेमाल कम से कम करें, जिससे हमको बहुत सारे फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। दोस्तों ये था आज की क्लिप के माध्यम से अहम जानकारी। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर क्लिप पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर ज़रूर करें। Thank you very much.